वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार में चौरानवे हजार शिक्षक बहाली को लेकर के अभ्यर्थियों पर जो कल गर्दनी बाग में लाठियां चार्ज की गई है। सबसे अच्छी खबर इस बीच ये निकल कर आ रही है कि अभ्यर्थियों पर जो लाठियां चार्ज की गई है, इसके बाद कई सारे विपक्ष के नेता आपके साथ आ रहे हैं सपोर्ट में आज से गर्दनी बाग में। जी हाँ, तेजस्वी यादव, इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा और साथ ही आपको ये भी बता दें कि रितु जो है जायसवाल जी भी आ चुकी है गर्दनी बाग आप सभी के सपोर्ट में। तो सबसे बड़ी बात आपको यहाँ पर बताते चले कि मीडिया जो है कवरेज नहीं दे रही थी। जी हाँ, मीडिया मीडिया जो है कवरेज नहीं दे रही थी। आ, कई सारे चैनल्स पर भी नहीं दिखाया गया, ना ही न्यूज़पेपर में आया था। 18 तारीख को जो भी घटनाएं हुई थी, आंदोलन जो विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था, इसका कहीं भी जिक्र नहीं था पेपर में। लेकिन कल जो लाठीचार्ज की गई है, इसका परिणाम आप देख सकते हैं कि हर जगह विपक्ष के लोग यहाँ तक कि जो है आपके सपोर्ट में है और पप्पू यादव, तेजस्वी यादव, इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा और रितु जायसवाल, कई जो है बड़े बड़े दिग्गज नेता जो है आपके सपोर्ट में आ रहे हैं गर्दनी बाग। तो ये आप तमाम अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि जो भी अभ्यर्थी गर्दनी बाग नहीं आए हैं आज पहुंच जाए। और याद होगा आपको कि पिछले बार जो लाठियाँ बरसाई गई थी, वो लाठियाँ जो है पुल पर बरसाई गई थी, इसके बाद अभ्यर्थी पुनः जो है पंडाल में आ गए थे। लेकिन इस बार सबसे दुख की बात यह है कि अभ्यर्थियों के ऊपर जो है पंडाल में आकर ही पुलिस ने लाठियां बरसाई। जी हाँ, अभ्यर्थियों के ऊपर जो है पुलिस के द्वारा पंडाल में घुसकर सभी अभ्यर्थियों को लाठियां, सभी अभ्यर्थियों के ऊपर लाठियां बरसाकर जो है पंडाल से उनको बाहर कर दिया गया, गेट से उनको बाहर कर दिया गया। ये एक बहुत ही दुखद घटना है। लेकिन आप सभी अभ्यर्थियों को बता दें कि ये लाठीचार्ज के बाद आप सभी अभ्यर्थी और भी मजबूत हो गए हैं और जो भी अभ्यर्थी अभी तक घर से नहीं निकले हैं, हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप सभी अभ्यर्थी जो है गर्दनी बाग पहुंचे और जो संख्या थी वो से कई गुना दुगुनी संख्या जो है गर्दनी बाग में अब होना चाहिए, ताकि आप सभी अभ्यर्थियों की मांग जल्द से जल्द पूरी हो। उम्मीद करते हैं आप सभी अभ्यर्थी गर्दनी बाग जरूर पहुंचेंगे। इस अपडेट में बस इतना ही। Thank you.